बलात्कारियों को मिली फांसी की सजा। सजा मिलने पर दुल्हन की तरह सजाई गई पुलिस स्टेशन।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. बलात्कार के आरोपियों को फांसी की सजा सुनाए जाने के बाद पुलिस स्टेशन को दुल्हन की तरह सजाया गया, पटाखे भी फोड़े गए, यानी कि पुलिस स्टेशन में बलात्कारियों को सजा मिलने के बाद दीपावली मनाई गई। करीब एक साल पहले महाराष्ट्र के buldhana की चिखली में एक मासूम बच्ची के साथ बलात्कार किया गया था। मासूम बच्ची माँ-बाप के साथ सो रही थी, तभी दो दरिंदे निखिल गोलाइक और सागर बोरकर ने बच्ची को उठा लिया और सुनसान जगह पर ले जाकर इस मासूम बच्ची के साथ हैवानियत का खेल खेला। इस घटना के बाद buldhana में विरोध प्रदर्शन हुआ, दुकानें बंद रही, लोग सड़कों पर उतर गए कि बलात्कारियों को सजा दी जाए। पुलिस ने भी आरोपियों को गिरफ्तार किया और अब उन्हें फांसी की सजा सुनाए जाने पर पुलिस महकमे से लेकर हर जगह खुशी की लहर है। यहां तक कि पुलिस स्टेशन को दुल्हन की तरह सजाया गया, पटाखे फोड़कर जश्न मनाई गई। इस पूरे मामले में इंस्पेक्टर गुलाब राव बाघ ने क्या जानकारी दी है, कैसे इन दरिंदों को गिरफ्तार किया गया और कैसे इन्हें फांसी की सजा सुनाई गई है।
छब्बीस चार दो हज़ार उन्नीस के रात में बाजार समिति चिखली यहाँ पर पीड़ित बच्ची के पिताजी और माँ एक टीन शेड में सो रहे थे। उनके साथ में ये बच्ची सो रही थी। इसमें इसमें इस गुन्हे के गुनाह करने वाले गुनहगार निखिल गोलाइत और सागर बोरकर, इन्होंने मध्य रात में उस बालिका को माँ बाप के पास सोए उठाए और स्कूटी पर लेकर जाकर उसको एक निर्जन स्थल पे स्मशान भूमि, उसके सामने एक क्रिकेट का मैदान है, वो पिच पे जाकर उसके ऊपर अत्यंत घृणास्पद बार बार उसके साथ में अत्याचार किया और पीड़ित बालिका को लहूलुहान करके निर्जन सड़क पर छोड़कर वहाँ से गुनहगार फरार हो गए और लड़की रोते रोते चिल्लाती रोड से जा रही थी। उसके माँ बाप उसको ढूंढ रहे थे। ऐसे में उधर से एक पुलिस की गाड़ी, चिखली पुलिस की गाड़ी पेट्रोलिंग करते हुए आई और उन्होंने उनसे पूछताछ किया और बच्ची ने आप बीती बताई और वो बताने के बाद में पुलिस ने उसका गांधीर्य देख के चिखली उप जिला रुग्णालय में उसको तुरंत एडमिट किया और उसको जो आवश्यक सुविधाएं थी, वैद्यकीय सुविधा, वो तुरंत दिला दी गई। और इस बात की खबर मुझे पुलिस महकमे हमारे पुलिस ने देते ही मैं तुरंत उस जगह पर पहुंचकर उसकी गांधीर्यता देखकर इस बात की सूचना मैं हमारे वरिष्ठ अधिकारी एडिशनल एसपी साहब, एसपी साहब, डीवाईएसपी साहब इनको दी और बच्ची के पिताजी के रिपोर्ट लेकर गुना दर्ज किया और सरकारी पंच और सभी पुलिस टीम को तैयार करके एक्यूज़ के पीछे लगाया और पंच लेके इधर पंचनामे और सब सोपास्कार पूरे किए। इस दरमियान बच्चे की हालत एकदम नाजुक थी, उसको buldhana रेफ़र किया गया, वहाँ से उसको घाटी रुग्णालय औरंगाबाद में रेफ़र किया। इस घटना के वजह से चिखली शहर में एक आरोपी के प्रति बहुत गुस्से का माहौल तैयार हो गया था और इसमें सभी पक्ष के, सभी समाज के लोग, सब व्यापारी वर्ग, ये इन्होंने अपने दुकानें स्वयं स्फूर्ति से बंद रखी और ऐसा अभूतपूर्व एक मोर्चा इस शहर में निकला कि पीड़ितों को न्याय दिए देना चाहिए और अक्यूज़ को जल्दी से जल्दी गिरफ्तार करना चाहिए। पुलिस ने इसमें बहुत ही जलद गति से इसमें तपास किया और उसमें तपास के बाद में चार्जशीट माननीय विशेष न्यायालय buldhana यहाँ पर दाखिल की और आज उसका रिज़ल्ट सामने आया है। और जिस तरीके से ये दो गुनहगार ने वो छोटे बच्चे के ऊपर अत्याचार किया था, उसको माननीय विद्यमान कोर्ट ने फांसी की सज़ा सुनाई है और इस वजह से जनता में एक खुशी की लहर है कि एक गरीब बच्चे, माँ बाप के बच्चे को न्याय मिला है और इस वजह से पुलिस महकमे में खुशी का माहौल है। और ये ज़िले में पिछले ऐसा मालूमात की मिली है कि पिछले पचपन छप्पन साल में ये पहली केस है कि जिसमें आरोपी को फांसी की सज़ा सुनाई गई है।